जय हिंद प्यारे साथियों। तो आप सभी को जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो नेक्स्ट चैप्टर के बारे में हम बात करेंगे। तो आपका चैप्टर जो है कि समाप्त हो गया है। कंप्यूटर जीके का जो हम महामैराथन सीरीज लेकर चल रहे थे 2024 का न्यू सिलेबस इजी लैंग्वेज में सरल शब्दों में जो लेकर चल रहे थे वो समाप्त हो गया है। तो हमने जो लास्ट चैप्टर कवर कराया था उसका नाम था future skills and artificial intelligence. तो उसी के संदर्भ में कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं अक्सर, और उससे रिलेटेड कुछ निष्कर्ष हैं। आइए निष्कर्ष को सबसे पहले हम देखते हैं। तो यहाँ पर दिया है AI यानी artificialintelligence हमारे जीने और काम करने के तरीकों को तेज़ी से बदल रहा है। यह कार्यों को स्वचालित कर रहा है, स्वास्थ्य देखभाल और वित्तीय सेवाओं में सुधार कर रहा है और हमारे खरीदारी और मनोरंजन करने के तरीके को बदल रहा है। AI का भविष्य उज्जवल है, लेकिन इसे सावधानी से अपनाना और सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है कि इसका उपयोग ऐसे तरीकों से किया जाए कि जिससे समग्र रूप से समाज को लाभ हो। यानी कि जहाँ तक AI से लाभ भी है तो वहाँ तक AI से नुकसान भी है। यदि इसका गलत उपयोग करेंगे तो मनुष्य यानी कि मनुष्य के जीवन पर बहुत बुरा असर पड़ेगा। अब आइए हम क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। तो इसमें क्वेश्चन दिया है, विगत परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न है। तो यहाँ artificialintelligence से किससे संबंधित है? artificialintelligence किससे संबंधित है? तो हिल क्लाइंबिंग एल्गोरिदम से संबंधित है। नया नया क्वेश्चन है, कौन सी भाषा artificialintelligence के लिए उपयुक्त होती है? प्रोलॉग। प्रोलॉग भाषा इंटेलिजेंस के लिए उपयुक्त होती है। किसे artificialintelligence के जनक के रूप में जाना जाता है? जॉन मैकार्थी को। यानी कि artificialintelligence के पिता कौन है? जॉन मैकार्थी हैं। नेक्स्ट है, artificialintelligence क्या है? artificialintelligence क्या है? यह कंप्यूटर प्रणाली है जिससे मशीन को बुद्धिमान बनाया जाता है। यानी कि यह एक कंप्यूटर का प्रणाली है, तरीका है जिससे मशीन को बुद्धिमान बनाया जाता है। जिसे आप कोचिंग जाते हैं किसी भी चीज़ को रिवाइज यानी कि क्या कर सकते हैं, हाँ कोचिंग जाते हैं किसी भी चीज़ को जैसे मजबूत बनाने के लिए, जैसे मैथ हो गया, मैथ की कोचिंग लगाते हैं आप तो उसे मैथ को मजबूत बनाने के लिए, तो उसी प्रकार से यह कंप्यूटर की एक प्रणाली है, यानी कि एक विषय है जो कंप्यूटर यानी पढ़ने जाती है, बुद्धिमान बनाया जाता है इसे। स्वास्थ्य सेवा उद्योग में AI का उपयोग किस प्रकार किया जा रहा है? स्वास्थ्य सेवा उद्योग में AI का उपयोग किस प्रकार किया जा रहा है, यानी किस प्रकार किया जाता है? तो स्वास्थ्य देखभाल में AI निदान, व्यक्तिगत उपचार योजनाओं और नई दवाओं की खोज करने में प्रगति से योगदान देता है।
AI उद्योग में नवीनतम निर्माण के रूप में किन तकनीकी दिग्गजों का उल्लेख किया गया है? तो गूगल, आईबीएम एंड माइक्रोसॉफ्ट तकनीकी दिग्गजों का उल्लेख किया गया है। तो गाइस, बैकग्राउंड में थोड़ी म्यूजिक बज रही है, आज जन्माष्टमी है इसलिए। जनरल AI को अन्य किस नाम से जाना जाता है? जनरल AI को मजबूत AI के नाम से भी जाना जाता है। artificialintelligence AI का प्राथमिक लक्ष्य क्या है? मानव व्यवहार का अनुकरण करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार का AI किसी विशिष्ट कार्य को असाधारण रूप से अच्छी तरह से केंद्रित यानी करने पर केंद्रित करती है? अच्छी तरह से करने पर केंद्रित करती है संकीर्ण AI। AI में पहचान यानी रिकॉग्नाइजेशन कितने प्रकार की होती है? AI में पहचान रिकॉग्नाइजेशन तीन प्रकार की होती है। artificialintelligence दृष्टिकोण के विभिन्न प्रकार क्या हैं? artificialintelligence दृष्टिकोण के विभिन्न प्रकार क्या हैं? तो पहला है strong Apache, weak Apache, applied Apache approach. Apache नहीं है, अप्रोच है। Strong approach, weak approach, applied approach. कृत्रिम बुद्धि का क्या लाभ है? जो कृत्रिम बुद्धि है उसका क्या लाभ है? समस्या को हल करने के करने में लगने वाला समय को कम हो जाता है। समस्या को हल करने में लगने वाला समय कम हो जाता है। सुरक्षा प्रदान करने में मदद करता है। सोचने की क्षमता हो तो काम आसान हो जाता है। यह कृत्रिम बुद्धि का उल्लो यानी कि लाभ है। नेक्स्ट है, artificialintelligence में क्या-क्या शामिल होता है? नॉलेज और प्लानिंग दोनों शामिल होता है। artificialintelligence के लिए आमतौर पर इस्तेमाल की जाने वाली प्रोग्रामिंग भाषा कौन सी होती है? प्रोलॉग और जावा और लिप्स होती है। चेहरा पहचान प्रणाली किस प्रकार के दृष्टिकोण यानी फेस रिकॉग्नाइजेशन सिस्टम प्रणाली किस प्रकार के दृष्टिकोण पर आधारित होती है? अप्लाइड AI अप्रोच पर आधारित होती है। अप्लाई AI यानी artificialintelligence अप्रोच पर आधारित होती है। एल I S P किसके द्वारा बनाया गया था? नहीं, लिप्सी किसके द्वारा बनाया गया था? जॉन मैकार्थी के द्वारा बनाया गया था। इन्हें ही AI का पिता कहा जाता है। artificialintelligence के कौन-कौन से एप्लीकेशन होते हैं? artificialintelligence के कौन-कौन से एप्लीकेशन होते हैं? Computer vision, natural language processing, digital art assistance, ये तीनों क्या होते हैं? artificialintelligence के एप्लीकेशंस होते हैं। नेक्स्ट है, किस पैरामीटर के आधार पर artificialintelligence को वर्गीकृत किया गया है? क्षमताओं और कार्य, कार्य कम, कार्यात्मकता के आधार पर artificialintelligence को बांटा गया है। ट्यूरिंग टेस्ट को इसके निर्माता के मूल रूप में क्या कहा था? ट्यूरिंग टेस्ट को इसके निर्माता ने मूल रूप से क्या कहा था? The imitation game.
वर्तमान में artificialintelligence का विकास किसके लिए किया जा रहा है? कंप्यूटर के स्वयं के निर्णय लेने की क्षमता का विकास होगा। कंप्यूटर के स्वयं के निर्णय लेने की क्षमता का विकास होगा। नेक्स्ट है मॉर्निंग मशीन लर्निंग क्या है? मशीन लर्निंग AI सिस्टम को क्या करने में सक्षम बनाता है? मशीन लर्निंग AI सिस्टम को डेटा से सीखने, पैटर्न की पहचान करने और समय के साथ अपने प्रदर्शन में सुधार करने का अधिकार देता है। नेक्स्ट है, कौन सी एल्गोरिदम, कौन सी एल्गोरिथम प्रबल मशीन के लिए उपयोगी, उपयोग की जाती है? क्यू लर्निंग। डिजी लॉकर क्या है? तो डिजी लॉकर क्या है? डिजी लॉकर आप सभी जानते हैं, यह बहुत ही अच्छा एक एप्लीकेशन है। इसमें आप अपने दस्तावेज को, ओरिजिनल दस्तावेज को रख सकते हैं, कहीं से भी प्राप्त कर सकते हैं। डिजी लॉकर क्या है? तो दस्तावेजों और प्रमाण पत्रों के भंडारा, भंडारण और साझाकरण और सत्यापन के लिए एक सुरक्षित क्लाउड आधारित प्लेटफॉर्म है, यानी अपने डाटा को आप सुरक्षित रख सकते हैं। वह क्षेत्र जिसमें मशीन की मानवीय बुद्धिमत्ता का परीक्षण होता है उसे हम कॉग्निटिव साइंस यानी ट्यूरिंग टेस्ट कहते हैं। एक आवश्यक क्षेत्र जो artificialintelligence रिसर्च का केंद्र है, नॉलेज इंजीनियरिंग कहलाती है। artificialintelligence का लक्ष्य क्या है? विभिन्न प्रकार की बुद्धिमत्ता को समझने के लिए artificialintelligence का यही महत्वपूर्ण लक्ष्य है। चलिए आगे बात करते हैं हम। अब हम बात करेंगे कंप्यूटर संक्षेप, कंप्यूटर शब्दावली परीक्षाओं में पूछे गए महत्वपूर्ण प्रश्न, यानी कि फुल फॉर्म्स के बारे में बात करेंगे। आइए हम कुछ फुल फॉर्म्स के बारे में आपको बताते हैं। तो विभिन्न प्रकार के जो फुल फॉर्म्स होते हैं उसका मतलब क्या होता है। तो हमारा अगला टॉपिक है, यहाँ पर दिया गया है, अगला टॉपिक है कंप्यूटर शब्द संक्षेप, कंप्यूटर एब्रिविएशन। तो इसमें पहला क्वेश्चन हमारा दिया गया है फुल फॉर्म कि ए ई पी एस का फुल फॉर्म क्या होता है। अक्सर पूछे जाते हैं, यदि आपके पास आधार होगा यानी आधार से आप पैसे निकालते हैं तो उसे ही ए ई पी एस बोलते हैं। क्या? आधार से पैसे निकालना ही ए ई पी एस कहलाता है, यानी कि आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम होता है ए ई पी एस का फुल फॉर्म। ठीक है, तो जिन लोगों को नहीं पता था पता हो गया है ए ई पी एस का full form Aadhaar enabled payment system होता है। बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट फुल फॉर्म्स हैं, अक्सर पूछे जाते हैं एग्जाम में। ए बी आर एस का फुल फॉर्म क्या होता है? ए बी आर एस का फुल फॉर्म यानी कि उसी से रिलेटेड है, आधार बेस्ड रिमिटेंस सर्विस होता है। आधार बेस्ड रिमिटेंस सर्विस होता है। तो एक बार चैनल को शेयर कर दीजिए और सेशन, सेशन को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और यहाँ पर अर्पानेट, अर्पानेट का फुल फॉर्म क्या होता है? Advance research project agency network होता है अर्पानेट का फुल फॉर्म। इन्होंने ही इंटरनेट की शुरुआत किया था।
चलिए, ए एस पी का फुल फॉर्म क्या होता है? एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइडर होता है ए एस पी का फुल फॉर्म से। नेक्स्ट क्या है? ए टी एम। यदि आपके पास ए टी एम होगा तो आपको यदि किसी ने पूछ लिया आपसे कि ए टी एम का फुल फॉर्म क्या होता है तो आप क्या बताएंगे? तो यहाँ पर दो ए टी एम के फुल फॉर्म्स होते हैं। पहला हमारा दिया है अनसिक्रोसन ट्रांसफ़र मोड होता है और ऑटोमेटिक ऑटोमेटेड टेलर मशीन होता है। दोनों फुल फॉर्म सही है। यदि दोनों ऑप्शन में मिलते हैं तो आप दोनों लगा सकते हैं, एक मिलते हैं दोनों में से तो एक लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्या है? बीसीसी। आप किसी को संदेश भेजते हैं या मैसेज भेजते हैं, तो यदि आप मैसेज भेजते हैं, संदेश भेजते हैं तो उसमें आपको, हाँ सॉरी, ईमेल भेजते हैं, ईमेल भेजते हैं तो वहाँ पर आपको बीसीसी देखने को मिलेगा। तो बीसीसी का फुल फॉर्म होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। सेम यदि सीसी पूछता है तो वहाँ पर कार्बन कॉपी होता है। और बीसीडी का फुल फॉर्म क्या होता है? बाइनरी कोड डेसिमल होता है। बीसीडी का full form binary code decimal होता है। तो यहाँ पर थोड़ी बैकग्राउंड म्यूजिक बज रहा है तो उसके उस पर ध्यान न दीजिएगा, इस पर ध्यान दीजिएगा, स्क्रीन पर ध्यान दीजिएगा। और बीसीडी का बाइनरी कोड डेसिमल होता है। वहीं पर बीसीआर का full form bar code reader होता है। वहीं क्यूआर का फुल फॉर्म क्या होता है? क्विक रिस्पांस कोड होता है। अभी आएगा। बीसीआर का full form bar code reader होता है। नेक्स्ट है बीआईओएस का फुल फॉर्म बायोस, इसे हम बायोस बोलते हैं। बीआईओएस का full form basic input output system होता है। नेक्स्ट क्या है? भीम। भीम का फुल फॉर्म क्या होता है? इसके माध्यम से हम पैसे का आदान प्रदान यानी पैसे को लेन देन कर सकते हैं। भीम, यूपीआई ये सब ना। तो भीम का full form Bharat interface for money होता है। भीम का full form Bharat interface for money होता है। बिट, बिट का मतलब क्या होता है? जो हमारी बाइनरी डिजिट, बिट का मतलब बाइनरी डिजिट होता है। ये मतलब क्या होता है? बाइनरी डिजिट होता है, ठीक है। और बीपीआई का फुल फॉर्म होता है बिट्स पर इंच होता है। क्या बीपीआई यदि आपको कहीं देखने को मिलेगा तो आप समझ जाइए कि वहाँ बिट पर इंच होगा। नेक्स्ट क्या है? बीपीएस। तो कहीं पर यदि बीपीएस लिखा हुआ मिलता है तो आप वहाँ पर उसका फुल फॉर्म बताएंगे बिट्स पर सेकेंड होता है। और बीपीआई का फुल फॉर्म बिट्स पर इंच और बीपीएस का फुल फॉर्म बिट्स पर सेकेंड होता है। और बी टू बी का, बी टू सी का मतलब क्या होता है? बिजनेस टू कस्टमर। ये अक्सर आपको देखने को मिलेगा। आप यदि टैली वगैरह करे होंगे, टैली या अकाउंटिंग किए होंगे तो वहाँ पर इस ये जो दिया गया है B to B, M to M, इस तरह का देखने को नहीं आपने देखा होगा, ज़रूर से ज़रूर लिखा होगा कहीं पर। यदि आप अकाउंटिंग की बुक रखे होंगे तो उसमें ये सब ज़रूर लिखा होगा। तो बी टू सी का मतलब बिजनेस टू कस्टमर होता है।
और, और दिया है सी ए डी, कैड यानी कंप्यूटर एडेड डिजाइन, जो हम घर के नक्शे बनाते हैं, नक्शे डिजाइन जो बनाते हैं, कलर बनाते हैं, वो सब कैड के माध्यम से किया जाता है, यानी कंप्यूटर एडेड डिजाइन के माध्यम से किया जाता है। वहीं पर सी ए डी का फुल फॉर्म पूछा है तो कैड होगा, कैड कंप्यूटर एडेड डिजाइन। देखिए आ गया, अभी हमने ऊपर बताया है बी सी सी यानी ब्लाइंड कार्बन कॉपी, नीचे आ गया है सी सी यानी कार्बन कॉपी होता है। सी डी आर का फुल फॉर्म क्या होता है? कंपैक्ट डिस्क रिकागो रिकॉर्डेबल होता है। सी डी आर का full form compact disc recordable होता है। और सी डी रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? Compact disc read only memory होता है। यहाँ पर सी डी का फुल फॉर्म अलग हो गया है, कंपैक्ट डिस्क यदि सी डी पूछता है तो आप केवल बताएंगे कंपैक्ट डिस्क, और रोम का फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी होता है। नेक्स्ट है जी जी आई का फुल फॉर्म, सी जी आई का full form common gateway interface होता है। सी जी आई का full form common gateway interface होता है। सी एल आई का full form command line interface होता है। सी एल आई का full form command line interface होता है। सी एम ओ एस का full form complementary metal oxide semiconductor होता है। Complementary mental metal oxide semiconductor होता है सी एम ओ एस का फुल फॉर्म्स। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कोबोल, कोबोल क्या है? एक प्रकार की भाषा है। तो कोबोल का फुल फॉर्म क्या है? कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज होता है। तो कोबोल किस में यूज किया जाता है, यानी कोबोल क्या है, आपको कमेंट बॉक्स बताना है। COBOL common business oriented language होता है, अक्सर पूछे जाते हैं एग्जाम में। सी पी यू, सी पी यू का full form central processing unit होता है। ये ये भी हर तरह के एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए। हाँ, सी आर टी का full form cathode ray tube होता है। क्या? कैथोड रे ट्यूब होता है। तो अभी तक हमने जितने भी कंप्यूटर के से रिलेटेड या कंप्यूटर के वीडियो बनाए हैं, यदि आप उनको देख लेते हैं तो आपको कंप्यूटर के बारे में जानकारी हो जाएगी। और आप यदि आप ट्रिपल सी की एग्ज़ाम दे रहे देने जा रहे हैं या ट्रिपल सी का एग्ज़ाम देंगे तो आप अच्छी तरह से एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएंगे, यानी अच्छी तरह से आप ट्रिपल सी में अच्छे ग्रेड ला सकते हैं। जितने भी वीडियो हमने बनाए हैं यदि आप उनको देख लेते हैं तब। चलिए आगे पूछते हैं। C S S cascading style sheets होता है। सी एस एस का full form cascading style sheets होता है। यह आपको ओ लेवल का दूसरे तीसरे बुक में देखने को मिलेगा। तीसरा बुक का नाम क्या है? सॉरी, हाँ, सी एस एस का full form cascading style sheet होता है, शीट्स होता है। तो यह ओ लेवल के आपको दूसरा बुक देखने को मिलेगा। तो दूसरा बुक का नाम है वेब डिजाइनिंग, डब्ल्यू डब्ल्यू डी जो इसमें सी एस होता है framework, C C S S framework, उसमें आपको देखने को मिलेगा। सी यू, सी यू का फुल फॉर्म कंट्रोल यूनिट होता है। डी बी एम एस का full form database management system होता है। डी बी एम एस का full form database management system होता है।
डी एम ए का full form direct memory access होता है। डी एन एस का full form domain name system, D N S का full form domain name system होता है। नेक्स्ट क्या है? डी ओ एस का full form disk operating system होता है। नेक्स्ट क्या है? डी पी आई का फुल फॉर्म डॉट पर इंच होता है। D P I dot पर इंच होता है। डी टी पी का फुल फॉर्म डेस्कटॉप पब्लिशिंग होता है। डी टी पी का फुल फॉर्म डेस्कटॉप पब्लिशिंग होता है। ये सभी दैनिक जीवन में यानी कि आपके अक्सर एग्जाम में जो प्रश्न पूछे जाते हैं फुल फॉर्म्स, ये उन्हीं से रिलेटेड है। डी रैम का फुल फॉर्म क्या था? डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है डी रैम का फुल फॉर्म। डी वी डी का full form digital video disc होता है। डी वी डी आर का full form D V D recordable होता है। आगे बढ़ते हैं। डी वी डी आर बी का फुल फॉर्म क्या होता है? डी वी डी रीराइटेबल होता है। नेक्स्ट क्या है? डी वी आर का full form digital video recorder होता है। डी वी आर का full form digital video recorder होता है। इस तरह के फुल फॉर्म्स आपको कहीं नहीं दिखने को मिलेगा और साथ ही में एकदम इजी लैंग्वेज में है, अक्सर जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वही फुल फॉर्म्स हैं। ई डी पी का full form electronic data processing होता है। सबसे महत्वपूर्ण यह दिया गया है E E E P ROM. E E P ROM electrically erasable programmable read only memory होता है। तो आप इसे भी अलग कर, करके पढ़ सकते हैं और ई ई पी को अलग पढ़ सकते हैं, यानी कि इलेक्ट्रिकली इरेजिबल प्रोग्रामेबल, फिर इसको इतना पढ़िए, फिर रीड ओनली मेमोरी, इसको ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर ई ऊपर वाले में क्या था, ई ई पी रोम था और नीचे वाले में ई पी रोम है, यानी कि erasable programmable read only memory. F D D का फुल फॉर्म क्या होता है? फ्लॉपी डिस्क ड्राइव होता है एफ डी डी का full form. F T P का full form file transfer protocol होता है। यहाँ पर ट्रांसफ़र दिया है, यहाँ पर ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होगा, ठीक है। स्पेलिंग थोड़ा सा गलत है। जीबी का फुल फॉर्म गीगाबाइट्स, टीबी का आ, जी हाँ सॉरी, जीबी का फुल फॉर्म गीगाबाइट्स होता है, वही नीचे भी दिया है जीबी का फुल फॉर्म गीगाबाइट्स दो बार। जी I F का full form graphics interchange format होता है। जी I F का full form graphics interchange format होता है। जी आई जी ओ का फुल फॉर्म क्या होता है? गार्बेज इन गार्बेज आउट होता है। जी आई जी ओ का full form garbage in garbage out होता है। नेक्स्ट है जी यू आई का full form graphical user interface होता है।
और बात करें हम एस एम टी पी का full form simple mail transfer protocol होता है। एफ टी पी का full form file transfer protocol होता है। लैन का full form local area network होता है। और यानी कि डब्ल्यू ए एन का full form wide area network होता है। और यहाँ पर एम ए एन का मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क होता है। साथ ही हमने आपको बहुत सारे फुल फॉर्म्स के वीडियो भी बता बनाए हैं, उनको भी जाकर देखिए और इनको भी देखिएगा। चलिए आपसे नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ। धन्यवाद, आज के लिए इतना काफ़ी।